हेलो गुड इवनिंग नमस्ते, प्रणाम, राधे राधे। मैं पूजा Mahendras, आप लोगों का Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज की क्लास में हम आरआरबी एनटीपीसी में आए हुए प्रश्नों को भी करेंगे, कुछ स्टैटिक प्रश्न जो मैंने ऐड किए हैं वो भी करेंगे, करंट अफेयर्स के एमसीक्यू भी देखेंगे और करंट अफेयर्स पे भी चर्चा करेंगे। तो बिल्कुल सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए और एक बार लिंक को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, जिससे वो लोग भी हमारे साथ जुड़ सकें और सभी लोग अच्छी तैयारी कर सकें। ठीक है, तो सबसे पहले क्लास शुरुआत करने से पहले मैंने कल आपको एक प्रैक्टिस क्वेश्चन दिया था और कहा था कि आपको इस प्रश्न का आंसर चैट सेक्शन में देना है। तो प्रैक्टिस क्वेश्चन जो हमारा था कि on which day was the national anthem Hindi version adopted by the constitution assembly, संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रीय गान का हिंदी संस्करण किस तारीख को अपनाया गया। ये वही तारीख है जिस दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली थी। तो बिल्कुल सही आंसर था यहाँ पर 24 जनवरी 1950। तो सही आंसर क्या था? ऑप्शन नंबर 2, 24 जनवरी 1950। काफी सारे लोगों ने सही प्रश्न का आंसर दिया है। इसी तरीके का एक प्रैक्टिस क्वेश्चन अपने क्लास के अंत में है, तो बिल्कुल क्लास को अंत तक देखना है। साथ ही साथ लिंक को एक बार शेयर कर दीजिए, जो लोग भी हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल सके। क्योंकि अभी तक मैंने तीन ही कॉन्टिनेंट जो है वो आपके साथ डिस्कस किए थे, जो कि ऑस्ट्रेलिया था, अफ्रीका था और नॉर्थ अमेरिका था। 29 मार्च को होली के बाद, 29 मार्च को होली के बाद शाम को 4 बजे जो मेरी क्लास होगी वहां पर हम साउथ अमेरिका, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के बारे में संपूर्ण विस्तृत जानकारी हम वहां पर इकट्ठा करेंगे। तो उसके पहले आप दो मैप खाली अरेंज कर लीजिएगा साउथ अमेरिका के, और बिल्कुल वीडियो को अंत तक देखना है, जिससे आज के प्रैक्टिस क्वेश्चन का भी आंसर आप दे पाएंगे। अंकुर जी गुड इवनिंग, जय हिंद, बिल्कुल thank you. Navneet ji good evening, Vikas ji good evening, Nadeem good evening, सभी लोगों को गुड इवनिंग। आइए हम सेशन की शुरुआत करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले सेशन की आ, बिल्कुल मलय तिवारी जी आपका जो भी प्रश्न है आप हमसे चैट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लास की शुरुआत हमको कैसे करनी है, तो करंट अफेयर्स के साथ करनी है। तो आइए हम जो है वो 22 तारीख के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स देखेंगे। और I hope आप लोगों ने जो मैंने एक वीडियो अपलोड किया था सिक्सटी सेवन नंबर के नेशनल अवार्ड, हाल ही में जिसकी घोषणा की गई है, छिछोरे मूवी को सबसे बेस्ट मूवी का अवार्ड दिया है, जिसमें कंगना रनावत और आपके क्या कहते हैं मनोज वाजपेयी और जो धनुष, तो धनुष, इन लोगों को जो है वो आपको बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस का अवार्ड है। तो इस तरीके से मैंने 67 नंबर के जो नेशनल अवार्ड है उसका भी वीडियो बनाया था, जो कि मैंने टेलीग्राम में पोस्ट किया था। अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप क्या कर सकते हैं, at the rate Pooja Mahendra G S chat, Pooja Mahendra G S chat, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप इसमें ऐड हो सकते हैं, जिससे आपको वहाँ पे क्विज करने का मौका भी मिलेगा, साथ ही साथ अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलेंगे और लिंक भी मैं वहाँ पर ही शेयर कर देती हूँ।
ठीक है, गुड इवनिंग सभी लोगों को। बिल्कुल अभी अभी रूबी जी, अभी अभी स्टार्ट हुआ है। ठीक है, चलिए आइए सेशन की शुरुआत करते हैं पहले करंट अफेयर्स के साथ। हाल ही में झारखंड राज्य में एक नई स्कीम लॉन्च की गई है, जिस स्कीम का नाम है समर। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि समर स्कीम किस राज्य के द्वारा लॉन्च की गई है, तो झारखंड राज्य के द्वारा। अच्छा, ये समर स्कीम किस पे बेस्ड है, तो समर स्कीम जो कुपोषित बच्चे होते हैं जिनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता, जो कि हमारे डीपीएसपी का हिस्सा है। हमारे डीपीएसपी के संविधान के आर्टिकल नंबर 45 में साफ-साफ लिखा है कि 0 से 6 साल तक के जो बच्चे होंगे उनके आहार का ध्यान कौन रखेगी, राज्य रखेगी। तो बिल्कुल कुपोषण से लड़ने के लिए समर अभियान की शुरुआत किसने की है, झारखंड राज्य ने की है, जिसका ध्यान होगा कि कुपोषण को कम किया जाए और जो एनीमिया होता है, जो कि आपके हीमोग्लोबिन की कमी से, आरबीसी की कमी से, विटामिन आप कह सकते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया नाम का रोग होता है, तो उस एनीमिया को भी कम करने के लिए इस पे ध्यान दिया जाएगा। ये थाउजेंड डेज का एक कैंपेन स्टार्ट किया गया है। अच्छा, समर का फुल फॉर्म क्या है, तो strategic action for the alleviation of the malnutrition and anaemia reduction, ये समर का फुल फॉर्म है जो झारखंड राज्य के द्वारा स्टार्ट किया गया है। बात क्लियर है? इनसाइट जी बिल्कुल कुछ दिनों में जैसे ही हमारा फेज सिक्स खत्म होता है आरआरबी एनटीपीसी का, हम ग्रुप डी की तैयारी करना शुरू कर देंगे। अगला हमारे पास करंट अफेयर्स है, ये देखिए आप इनको जानते हैं, ये बिहार के, बिहार राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है नीतीश कुमार। और बिहार राज्य के, बिहार राज्य ने पहला एक ऐसा राज्य जिसने अपनी एथेनॉल नीति या पॉलिसी स्टार्ट की है। एथेनॉल आप जानते हैं C two H five O H को एथेनॉल कहते हैं, जो लिकर होती है, शराब होती है, उसके निर्माण में हम एथेनॉल का प्रयोग करते हैं। बेसिकली जो अंगूर होती है, महुआ होते हैं, वीट होती है, बार्ले होते हैं, उनके जरिए जो है वो एथेनॉल विकसित किया जाता है, बनाया जाता है। तो एथेनॉल निर्माण के लिए जो हमारे बिहार गवर्नमेंट पहला राज्य है जिसने अपनी पॉलिसीज तैयार की हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि Bihar cabinet has approved the ethanol production promotion policy 2021, became the first Indian state to have a ethanol ethanol promotional policy. इसके अंतर्गत जो है वो 15% सब्सिडी देने की बात भी प्रोडक्शन के लिए की गई है। तो इसको अब आपको याद रखना है। शुगर केन के जरिए भी इसको बनाया जाता है। नवनीत तिवारी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिहार। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं, मिलान। तो मिलान क्या है? तो मिलान एक डील की गई है, एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जिसका नाम है मिलान। ठीक है, बीडीएल के द्वारा, बीडीएल मतलब क्या होता है, भारत डायनामिक्स लिमिटेड, और हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक डील हुई है जिसके अंतर्गत हम एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल बनाएंगे जिसका नाम क्या होगा, मिलान होगा। ठीक है, इसको आपको याद रखना है कि मिलान क्या है, एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जो कि भारत डायनामिक लिमिटेड के द्वारा डेवलप की जा रही है और इसमें कंट्रीब्यूट कौन कर रहा है? हमारा डिफेंस मिनिस्ट्री कर रहा है। वर्तमान में हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री कौन देख रहे हैं? तो राजनाथ सिंह देख रहे हैं। अच्छा, भारत डायनेमिक लिमिटेड का हेड ऑफिस कहाँ पर है? तो हैदराबाद में इसका हेड ऑफिस है। 1970 में इसकी स्थापना की गई थी और इसके वर्तमान में जो चेयरमैन है वो सिद्धार्थ मिश्रा है। इतनी बातें आपको बीडीएल के बारे में भी पता होनी चाहिए कि हैदराबाद में इसका हेड ऑफिस है भारत डायनामिक लिमिटेड। अभी जब मैं 13 मार्च को मेरा आरआरबी एनटीपीसी का प्रश्न पेपर था मेरा, तो उसमें चार ऑर्गेनाइजेशन थे, ओएनजीसी, बीपीसीएल, आईओसीएल और एक, एक और कुछ था, शायद हॉल था। तो इन चारों के हेडक्वार्टर्स दिए हुए थे, उनको मिलान करना था, मैच करना था। तो ये भी पूछा जा सकता है भविष्य में कि बीडीएल जो है इसका हेड ऑफिस कहाँ है, मैच the column में पूछा जा सकता है। तो ये स्टैटिक पॉइंट भी आपको थोड़े से याद रखने हैं। आइए अगली बात कर लेते हैं। चलिए एक बार लिंक को शेयर भी कर देंगे। अभी हम करंट अफेयर्स के एमसीक्यू स्टार्ट करेंगे, फिर स्टैटिक प्रश्नों को देखेंगे और ला, लास्ट में क्या है, प्रैक्टिस क्वेश्चन है। हाल ही में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2021 को रिलीज कर दिया गया है। इस वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2021 में 149, एक सौ उनचास देशों ने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें भारत की रैंकिंग जो है वो 139 है। तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट इंडेक्स में भारत की स्थिति क्या है, तो 139th number पे भारत है। अच्छा, हैप्पीनेस इंडेक्स का मतलब होता है कि उस देश के लोग कितने खुश हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा अगर खुश देखा जाए तो किस कहाँ के हैं, फिनलैंड के हैं। फिनलैंड, तो फिनलैंड जो है वो चौथी बार लगातार जो है वह हैप्पीनेस इंडेक्स में उसने टॉप किया है। फिनलैंड के बाद अगर आप बात करें तो आयरलैंड, डेनमार्क और स्विट्जरलैंड है। अगर सबसे वर्स्ट कंडीशन की बात करें कि जहां के लोग काफी दुखी हैं वो है अफगानिस्तान, क्योंकि अफगानिस्तान की पोजीशन क्या है, बिल्कुल लास्ट नंबर पे है 149। और भारत की स्थिति क्या है, तो 139 नंबर पे भारत की स्थिति है। हैप्पीनेस इंडेक्स जो है वो यूनाइटेड नेशन के द्वारा पब्लिश किया जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, बिल्कुल सुष्मिता जी 139 नंबर जो है वो भारत का है। रोहित जी बिल्कुल सही कह रहे हैं कि फिनलैंड ने टॉप किया है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो अगला हमारा करंट अफेयर्स है ISSF world cup, Yashaswini wins world gold for India. तो पहले तो आईएसएसएफ का फुल फॉर्म जान लेते हैं, international shooting sport federation world cup, जिसका हाल ही में आयोजन किया गया था। कहां पर किया गया था? हमारे भारत में, नई दिल्ली में करनी सिंह शूटिंग रेंज में इसका आयोजन किया गया था। और इस वर्ल्ड कप में गोल्ड हासिल किया है हमारी देश की स्पोर्ट्स पर्सन जिसका नाम है, जिनका नाम है यशस्विनी। तो याद रखना, प्रश्न पूछा जाएगा कि यशस्विनी किस खेल से संबंधित है, तो ये जो है वो 10 मीटर एयर पिस्टल में शूटिंग में इनका नाम जाना जाता है। और इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन के, के द्वारा जो वर्ल्ड कप का आयोजन किया गया था उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और ये वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया गया था? दिल्ली में। दिल्ली में कहाँ पर? तो doctor Karni Singh shooting range. Question को सिर्फ इतना भी पूछा जा सकता है कि doctor Karni Singh shooting range कहाँ पर स्थित है, तो दिल्ली में स्थित है। तो इस तरीके से स्टैटिक प्रश्न भी यहाँ से बनेंगे।
बिल्कुल अंकुर कुमार जी, गोल्ड मेडल नई दिल्ली में इन्होंने जीता है। अगला प्रश्न हमारे पास क्या हो जाएगा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा वर्ल्ड वाटर डे। हाल ही में 22 मार्च को, मतलब कल के दिन, हमने वर्ल्ड वाटर डे मनाया है। वर्ल्ड वाटर डे क्यों मनाते हैं? जिससे लोगों को अवेयर हम कर सकें कि वाटर हमारे लिए कितना ज़रूरी है, हमें वाटर को सेव करना चाहिए। तो इसके लिए हर साल 22 मार्च को हम वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। जिसकी थीम 2021 की जो थीम थी वो थी वैल्यूइंग वाटर। वैल्यूइंग वाटर इसकी थीम थी। तो थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा कि 22 मार्च को हम वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट करते हैं। अच्छा, पहले पहले वाटर आया और पानी आने से पृथ्वी का निर्माण हो गया, है ना। पहले पानी आया और पानी के आने से पृथ्वी का निर्माण हो गया। तो 22 मार्च के बाद एक महीने बाद देख लोगे आप 22 अप्रैल, तो 22 अप्रैल को आप अर्थ डे सेलिब्रेट कर रहे होगे और 22 मार्च को जो आप हैं वो वाटर डे सेलिब्रेट कर रहे हो। तो इस तरीके से दोनों डेज बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। साथ ही साथ हमने 21 मार्च को एक और दिन सेलिब्रेट किया है जिसका नाम है इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट। हमारे जो जंगल होते हैं, हमारे जो फॉरेस्ट होते हैं, आप देख रहे हैं कि लगातार जंगलों में आग लग रही है। हमारे सिमलीपाल जो अभ्यारण्य था वहां पर आग लग गई, अमेज़न जंगलों में आग लगी थी, ऑस्ट्रेलिया में आग लगी थी। तो लगातार आप देखते हैं हमारे मेघालय के जंगलों में आग लगी थी। तो बिल्कुल हमारे जो जंगल हैं उनमें लगातार आग लगती है। तो लोगों को इसके बारे में अवेयर करने के लिए, हमारे फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस के बारे में बताने के लिए हर साल इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट इक्कीस मार्च को मनाया जाता है। अच्छा, इसकी थीम क्या थी? तो इसकी थीम याद रखेंगे, forest restoration a path to recovery and well being, ये थीम बनाई गई थी, ठीक है। तो ये प्रश्न भी याद कर लीजिएगा। बिल्कुल Rohit ji, catch the water अभियान भारत में शुरू किया गया है, ये बात सही है। जो हमारा वाटर होता है, रेन वाटर होता है, उसको सेव करने के लिए। अगला बात कर लेते हैं वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे 21 मार्च को सेलिब्रेट किया। तो देखिए जो डाउन सिंड्रोम और टर्नर सिंड्रोम जो होते हैं वो एक जेनेटिक बीमारी होती है। जेनेटिक बीमारी का क्या मतलब है कि पेरेंट्स से बच्चों के पास पहुंच जाती है, क्योंकि आप जानते हैं कि कोई भी इंसान होता है, जैसे कि मैं हूँ, आप हैं, तो हमारे शरीर में 46 क्रोमोसोम होते हैं, मतलब 23 पेयर जो होते हैं वो गुणसूत्रों की संख्या होती है, क्रोमोसोम होते हैं, जिनमें से 22 और 22 पेयर तो सेम होते हैं, लेकिन एक पेयर जो होता है वो एक अलग पेयर होता है जो कि आपके सेक्स को डिसाइड करता है। अगर एक्स वाई क्रोमोसोम है तो बॉय होगा और एक्स एक्स क्रोमोसोम है तो गर्ल चाइल्ड का फॉर्मेशन होता है। तो बिल्कुल अगर हम क्रोमोसोम की संख्या में कोई गड़बड़ी आती है या क्रोमोसोम की जो संख्या होती है वो रिप्लिकेट हो जाती है, डबल कॉपी बन जाती है, तो इस तरीके की बीमारियां होती हैं जिनको हम डाउन सिंड्रोम और टर्नर सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। क्लियर है? जैसे आप लोगों ने पा मूवी देखी होगी, कोई मिल गया हो मूवी देखी होगी ऋतिक रोशन की, तो उनमें उनको जो सिंड्रोम है वो यही है, डाउन सिंड्रोम। तो लोगों को इस सिंड्रोम के बारे में अवेयर कराने के लिए ये वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे 21 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। 2012 से यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये डे सेलिब्रेट किया जा रहा है और इसकी जो थीम थी वो था वी डिसाइड. क्या थीम है? We decide. बिल्कुल रोहित जी, एक अनुवांशिक रोग है सिंड्रोम, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल सही है नवनीत तिवारी जी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है international day for the elimination of the racial discrimination, जो नस्लीय भेदभाव है, गोरे और काले के बीच का जो भेदभाव है, जिसके लिए नेल्सन मंडेला का नाम याद किया जाता है, तो बिल्कुल international day for the elimination of the racial discrimination जो है वो भी हमने 21 मार्च को सेलिब्रेट किया है। और इसकी थीम क्या थी? Youth standing up against racism, ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है। तो 21 मार्च को हमने 3 दिन सेलिब्रेट किया और 22 तारीख को हमने वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट किया और उनकी थीम मैंने बता दी। आइए कुछ और करंट अफेयर्स जानेंगे और उसके बाद इनके एमसीक्यू भी देखेंगे। Former SEBI chairman GV Ramakrishnan passed away. तो सुनिएगा, SEBI security exchange board of India, जो भारत में शेयर मार्केट को या भारत के कैपिटल मार्केट को कंट्रोल करने का काम करती है, वो सेबी है। और सेबी के जो पूर्व अध्यक्ष है जीवी रामकृष्णन, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, तो आपको इनका नाम याद रखना है। जीवी रामकृष्णन कौन थे? तो सेबी के पूर्व अध्यक्ष थे। अगर अभी वर्तमान अध्यक्ष की बात करें तो अजय त्यागी जो है वो वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष हैं और सेबी जो है उसका हेड ऑफिस कहाँ है? मुंबई में स्थित है। क्लियर हो गया? तो एक बार इतनी चीजें अगर समझ में आ रही है तो एक बार लिंक को शेयर जरूर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। बिल्कुल रोहित जी, नेल्सन मंडेला को साउथ अफ्रीका का गांधी कहा जाता है। चलिए अगली बात कर लेते हैं। अगला करंट अफेयर्स है, एक नई स्कीम बिहार में और लॉन्च की गई है। बिहार के जो पावर मिनिस्टर हैं उनका नाम क्या है? आर, आर के सिंह, और उन्होंने एक नई स्कीम लॉन्च की है बिहार में जिसका नाम है गरम उजाला। ये स्कीम जो है वो हर घर तक इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाने के लिए स्कीम लॉन्च की गई है। साथ ही साथ सब्सिडी रेट पे जो एलईडी बल्ब होते हैं, लाइट एमिटिंग डायोड होते हैं, उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और मिनिमम कॉस्ट पे, मतलब केवल और केवल 10 रुपए की कॉस्ट पे ये जो एलईडी बल्ब है वो रूरल एरियाज में डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। ये जो स्कीम है वो 3 साल के लिए लॉन्च की गई है, गरम उजाला स्कीम। तो आपको याद रखना है कि एलईडी बल्ब से संबंधित स्कीम कौन सी है, गरम उजाला स्कीम है। और ये कहाँ पर लॉन्च की गई है? तो बिहार स्टेट में लॉन्च की गई है। इसके अंतर्गत 10 रुपए में मात्र जो है वो एलईडी बल्ब रूरल एरियाज में डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे, ठीक है। अगला करंट अफेयर्स अगर मैं देखूं यहाँ पे, Sadanand Gowda inaugurated 11th edition of Indian Chem या कैम 21 in New Delhi. अच्छा, जो केमिस्ट्री की क्षेत्र होता है जिसके अंतर्गत हम क्या करते हैं, अपने नए मेडिसिन्स बनाते हैं, नए फर्टिलाइजर्स बनाते हैं, तो union ministry of chemical and fertilizers ने इंडिया कैम करके जो है वो 2021 में एक 11th addition जो है अपना लॉन्च किया है। किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है? तो डी वी सदानंद गौड़ा के द्वारा। अच्छा, ये 11वां नंबर का था। साथ ही साथ फिक्की ने भी इसमें कॉन्ट्रीब्यूट किया और इसकी जो थीम थी वो थी global manufacturing hub for the chemical and the petrochemicals. Global manufacturing hub for the chemical and petrochemical इसकी थीम थी। तो फिक्की के द्वारा और हमारी जो union ministry of chemical and fertilizers है उसके द्वारा ये नई दिल्ली में आयोजन किया गया था। फिक्की का अगर फुल फॉर्म देखें तो federation of Indian chamber of commerce and industries है। ठीक है, अगला अगर करंट अफेयर्स बात करते हैं तो अमिताभ बच्चन के बारे में अगर मैं बताऊं तो इनको 2021 का एफ आई ए एफ अवार्ड दिया गया है। एफ आई ए एफ अवार्ड दिया गया है किसे? अमिताभ बच्चन को। तो इस इनका नाम भी आपको याद रखना है। ये जो सेरेमनी थी वो मुंबई महाराष्ट्र में रन हुई थी। ठीक है, अगर एफ आई ए एफ का बात करें तो federation international des archives du film, मतलब एक फ्रांस के द्वारा दिया जाने वाला एक अवार्ड है F I A F award, जो कि किसको दिया है? अमिताभ बच्चन को। ये पहले भारतीय हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है, ये पहले इंडियन है जिनको ये अवार्ड दिया गया है, इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो आयरलैंड के कैप्टन, आयरलैंड के कैप्टन थे गैरी विल्सन, जिन्होंने हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट की घोषणा की है। तो पूछा जाएगा कि गैरी विल्सन कौन है, तो ये क्रिकेटर हैं। कहाँ के कैप्टन थे? तो आयरलैंड के कैप्टन थे, जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से हाल ही में संन्यास की घोषणा कर दी है। Good evening Samriddhi Singh ji, very very good evening. ठीक है, अगली बात अगर करें तो विजय हजारे ट्रॉफी। आपको पहले तो क्वेश्चन यही बनता है कि विजय हजारे ट्रॉफी किससे संबंधित है, तो विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो हमारे क्रिकेट से संबंधित है। Ranji trophy, Duleep trophy, Deodhar trophy, Mushtaq Ali trophy, ये सारी ट्रॉफीज जो है वो हमारे क्रिकेट से संबंधित संबंधित है। एक डोमेस्टिक जो टी ट्वेंटी प्ले होता है वो विजय हजारे ट्रॉफी के अंतर्गत होता है। तो मुंबई क्रिकेट टीम ने 2021 की विजय हजारे ट्रॉफी जीती है। पहली चीज तो यही हो गई कि विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध किससे है? क्रिकेट से है। अच्छा, किसने इसको जीता? तो मुंबई क्रिकेट टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी 2021 को जीता है। अगला प्रश्न ये बनता है कि किसको हराकर जीता है? किसको हराकर? तो उत्तर प्रदेश को हराकर ये ट्रॉफी जो है वो जीती है। अच्छा, इसमें सबसे ज्यादा रन किसने बनाए? तो Prithvi Shaw. Prithvi Shaw become the first player to score 800 run in a single edition. Prithvi Shaw वो व्यक्ति बन गए जिन्होंने एक ही पारी में सबसे ज्यादा रन बनाए हैं, 800 रन। ठीक है, तो इनका नाम याद रखिएगा। पृथ्वी शॉ का संबंध किससे है? तो पृथ्वी शाह का संबंध जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। ठीक है, तो इतनी चीजें आपको याद रखनी है। आइए अब हम बात कर लेते हैं हमारे एमसीक्यू की। तो एमसीक्यू की स्टार्टिंग करने से पहले एक बार आप क्या करो, जल्दी से लिंक को शेयर कर दो और पहली बार जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an
रही पीडीएफ की बात तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी और उस लिंक के जरिए आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। तो सभी लोग तैयार हैं? लगता है रोहित जी ने बिल्कुल एकदम ट्रॉफी भी देखी है। बिल्कुल अंकुर जी, बीसीसीआई के द्वारा होती है, हेडक्वार्टर इसका वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। चलिए तो आइए सेशन की शुरुआत हम वापस से करते हैं और हमारी शुरुआत होगी अब करंट अफेयर्स के एमसीक्यू के साथ और उसके बाद स्टैटिक के एमसीक्यू देखेंगे। चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, आंसर देना शुरू कीजिए।
Who has authored the Bringing Governments and the People Closer? ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? विनोद राय, अमलेंद्र गुहा, अरुंधति रॉय या डॉक्टर एम चंद्रन? किसके द्वारा bringing governments and the people closer पुस्तक लिखी गई है? चलिए तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा doctor M Ramachandran. Doctor M Ramachandran के द्वारा ये पुस्तक जो है वो लिखी गई है। नेक्स्ट है when is the world water day observe? कब हमारा विश्व जल दिवस मनाया जाता है? मार्च 22, मार्च 23, मार्च 24 या मार्च 25? तो बिल्कुल इसकी जो थीम थी वो वैल्यूइंग वाटर थी और ये दिन हमने कब मनाया? तो ये दिन हमने मार्च 22 को मनाया। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मार्च 22। बिल्कुल समृद्धि जी, विनीत जी कह रहे हैं बिल्कुल, नवनीत तिवारी आंसर सही था आपका, नदीम बिल्कुल सही आंसर है, Samriddhi A is the right answer, Rishabh, Vikas Kumar ji बिल्कुल सही आंसर है, नदीम, अतुल सिंह, अमोल जी। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, India is a working on the third joint satellite mission with which nation? Bharat किस राष्ट्र के साथ एक तीसरे संयुक्त उपग्रह मिशन पे काम कर रहा है? यूके, जर्मनी, रशिया या फिर फ्रांस? चलो आंसर कर दो। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? फ्रांस के साथ जो है वो Bharat third joint satellite mission पे काम कर रहा है। ठीक, अगला प्रश्न है, who among the following has taken the first shot of the AstraZeneca COVID nineteen vaccine? किसके द्वारा एस्ट्राजेनेका कोविड नाइनटीन वैक्सीन का पहला शॉट लिया गया? Boris Johnson, Angela Merkel, Emmanuel Merkel, Macron. तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बोरिस जॉनसन। आप जानते हैं बोरिस जॉनसन कहाँ के पीएम है? तो जल्दी से कमेंट करके बता दो। अच्छा, थोड़े लेट दिख रहे हैं अंकुर कुमार जी, ठीक है ठीक है, हम थोड़ा सा स्लो हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बोरिस जॉनसन किस कहाँ से संबंधित है, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि बोरिस जॉनसन का संबंध कहाँ से है। तब तक हम अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वाटर जो डे है उसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला है कि 1933 में यूएनजीए मतलब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने पानी की आवश्यकता और संरक्षण के बारे में लोगों को जागरूकता बढ़ाने का निर्णय लिया था और ऑफिशियली जो हमारा फर्स्ट डे सेलिब्रेट किया गया था वो उन्नीस सौ बानवे में रियो दे जेनेरियो में किया गया था। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल रोहित जी, यूनाइटेड किंगडम के जो है वो पीएम जो है वो बोरिस जॉनसन है। अच्छा, एक छोटी सी चीज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, मैंने क्या क्या नाम लिए? इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड को अगर हम बोला जाए तो इसको हम ग्रेट ब्रिटेन कहते हैं, और जब ग्रेट ब्रिटेन में उत्तरी आयरलैंड को शामिल कर दिया जाए तो इसको हम यूनाइटेड किंगडम कहते हैं। मतलब यूनाइटेड किंगडम में कौन-कौन है? तो इंग्लैंड है, वेल्स है, स्कॉटलैंड है और नॉर्थ आयरलैंड है। इसको मिला के यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है। बात क्लियर है? चलो तो इस प्रश्न का आंसर कर दो। तो सी कह रहे हैं सत्यम मुंडा जी, नदीम कह रहे हैं केवल दो, नवनीत तिवारी कह रहे हैं बोथ, और बिल्कुल सही आंसर है दोनों। तो 1933 में जनरल असेंबली के द्वारा ये डिसाइड किया गया कि लोगों को अवेयर करेंगे पानी को बचाने के बारे में, और उन्नीस सौ बानवे में पहली बार वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट किया। तो both one and two statement are correct. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, where has the Candida auris been found in India? Bharat में कैनिडा, कैंडिडा ऑरिस कहाँ पर पाया गया? अंडमान आइलैंड में, अरुणाचल प्रदेश में, दमन एंड दीव में या फिर गोवा में? तो सबसे पहले तो जान लेना चाहिए कि ये क्या है। तो एक प्रकार की फंगस है, एक प्रकार की डेडली फंगस है जो कि पाई गई है। कहाँ पर पाई गई है आपको बताना है। Andaman island, Arunachal Pradesh, Daman and Diu and Goa. बिल्कुल रोहित जी, उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन भी जो था वो रियो द जेनेरियो में हुआ था, और रियो द जेनेरियो कहाँ पर आता है? तो ब्राजील में आता है। चलिए बाय बाय सुष्मिता जी। तो बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? अंडमान आइलैंड्स। अंडमान आइलैंड में ये फंगस पाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the space situational awareness control centre launch in India? Bharat में space situational awareness control centre कहाँ पर लॉन्च किया गया है? लद्दाख, बेंगलुरु, लेह या फिर चेन्नई? बिल्कुल विकास जी ये आंसर सही था। शुभम जी बिल्कुल एक सही आंसर है। Amol, Navneet ji, A answer is the right answer, Andaman. ठीक है, एक डेडली फंगस वहां पे पाई गई है। चलो अगला प्रश्न है, where is the space situational awareness control centre launch in India? तो बिल्कुल कहाँ पर? बेंगलुरु में, क्योंकि बेंगलुरु में ही इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन भी बेंगलुरु में है और वहीं पर ये अवेयरनेस सेंटर भी स्थापित किया जाएगा। लद्दाख में थोड़ी ना अवेयरनेस सेंटर बना रहे हैं, लद्दाख में तो हमने क्या किया है, एक वैधशाला बनाई है, ठीक है ना, एक वैधशाला हमने लद्दाख में बनाई है जिससे मौसम से संबंधित जानकारी हमको मिलेगी। ठीक, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बेंगलुरु। ठीक है, अगला प्रश्न है, who has received the Grammy 2021 award record of the year? किन्हें Grammy 2021 record of the year का पुरस्कार दिया गया है? तो ग्रेमी अवार्ड जो होते हैं, देखो एक होता है एमी अवार्ड और एक होता है टोनी अवार्ड और एक होते हैं ग्रेमी अवार्ड, तीन अवार्ड होते हैं। तो जो टोनी अवार्ड होता है वो नाटक के क्षेत्र में दिया जाता है। एमी अवार्ड जो होता है वो टीवी, जो टीवी शोज होते हैं उनके लिए दिया जाता है, और ग्रेमी अवार्ड जो होता है वो आपके गायन के लिए, सॉन्ग्स के लिए दिया जाता है। तो तीनों अवार्ड याद रखिएगा, एमी, ग्रेमी और टोनी। ठीक है, अब आपको बताना है कि Grammy award 2021 record of the year के लिए किसे चुना गया है? तो सही आंसर हो जाएगा <laughs> अमोल जी, गलत आंसर है आपका, सही आंसर है Billie Eilish, record of the year का इनको पुरस्कार दिया गया है। विनीत मिश्रा जी का आंसर बिल्कुल सही था।
चलिए अगला प्रश्न है, Which state was declared as the model state for the Van Dhan Vikas Yojana? Van Dhan Vikas Yojana के अंतर्गत किस राज्य को मॉडल राज्य घोषित किया गया है? असम, हिमाचल प्रदेश, मेघालय या फिर मणिपुर। अच्छा, यहाँ से मुझे एक, अ, क्वेश्चन और याद आ रहा है कि सिक्किम, तो सिक्किम को कल जो है सिक्सटी सेवन्थ नंबर के नेशनल अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। तो सिक्किम को, अ, मूवी सेक्टर के लिए जो है वो अवार्ड दिया गया है, तो सिक्किम आपको याद रखना है। सो सिक्सटी सेवन नंबर के जो नेशनल अवार्ड है कल घोषित किए गए हैं, इसका वीडियो मैंने एक बनाया है जो कि यूट्यूब पे डला हुआ है, आप उसे देख सकते हैं हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल Mahendras में जाकर, ठीक है। तो धन, अ, वन धन विकास योजना के अंतर्गत मॉडल राज्य कौन सा है? मणिपुर है। मणिपुर आंसर है, विकास कुमार का आंसर बिल्कुल सही है, Manipur. Assam is the wrong answer Shivam ji, Ravindra ji option गलत है, सही आंसर है मणिपुर। बात क्लियर है? तो ये हमारे करंट अफेयर्स के एमसीक्यू थे। अब हम बात करेंगे स्टैटिक प्रश्नों के बारे में, ठीक है, जो आरआरबी एनटीपीसी में आए हुए प्रश्न हैं स्टैटिक क्वेश्चंस, उनके बारे में बात करेंगे। और अंत में हम बात कर रहे होंगे एक हमारा प्रैक्टिस क्वेश्चन जिसका आंसर आपको चैट सेक्शन में देना होगा। पीडीएफ भी आपको वहां पे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, उसके जरिए आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। तो जल्दी से एक बार लिंक को शेयर कर दीजिए क्योंकि हम स्टैटिक प्रश्नों को यहाँ से शुरुआत कर रहे हैं। पहला प्रश्न ध्यान से पढ़ेंगे। Blank state that the ratio of potential difference across a conductor to the current flowing through it is a constant, provided that its physical conditions such as the temperature remain constant. खाली स्थान के अनुसार कंडक्टर से होकर होने बहने वाली विद्युत धारा उसके सिरों के विभवांतर के अनुपात में वितरित होती है, लेकिन तापमान स्थिर बना रहे। लेंज का नियम था, हुक का नियम था, ओम का लॉ था या कुलाम का नियम था। चलो आंसर कर दो। अंकुर जी, तीनों कॉन्टिनेंट की वीडियो जो है वो आपको पूजा Mahendras आप सर्च करेंगे ना, पूजा Mahendras के नाम से आपको मिल जाएगी। और चौथी जो है वो 29 मार्च को मिलेगी, ठीक है, चौथी जो है वो 29 मार्च को मिलेगी। तो सही आंसर क्या है? विकास कह रहे हैं ऑप्शन सी, विनीत कह रहे हैं ओम का नियम, नवनीत कह रहे हैं सी, समृद्धि कह रही है सी। बिल्कुल सही आंसर है ओम का नियम, V is equal to I R यहाँ पे बताया गया है एट कांस्टेंट टेम्परेचर। नेक्स्ट है mirror is used in the headlights of car. जो कारों की हेडलाइट होती है उनमें कौन सा मिरर उपयोग किया जा सकता है? Semi circular mirror, conical mirror, convex mirror या फिर कॉन्केव मिरर। चलिए आंसर करें। ओके ऋषभ तिवारी जी, ओम का नियम ये कहता है, ऋषभ तिवारी जी, ओम का नियम यह कहता है कि किसी भी सर्किट में अगर आप वोल्टेज बढ़ाओगे तो करंट भी बढ़ेगी, वोल्टेज बढ़ाओगे तो करंट भी बढ़ेगी। लेकिन जब आप वोल्टेज बढ़ा रहे हो, करंट बढ़ रही है, तो उस, अ, सर्किट का टेम्परेचर भी बढ़ेगा, और जब तापमान बढ़ता है तो करंट की वैल्यू कम हो जाती है। इसलिए बोला गया है कि एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे ही वोल्टेज बढ़ाने पे करंट बढ़ती है, और जब तापमान बढ़ने लगता है तो रेजिस्टेंस बीच में आता है जो करंट को रोकने की कोशिश करता है। ठीक है ऋषभ जी, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाए। अरे बेटा Concave is the right answer. Shivam Sahu का आंसर सही है, concave mirror. Mister Radhe concave mirror, Vikas Kumar concave mirror is the right answer. Option number D यहाँ पे सही था, अवतल दर्पण, क्योंकि अवतल दर्पण जो होता है, जैसे कि फोकस पे बल्ब है, लाइट को फैला देता है, लाइट को फैलाने का काम जो है वो कॉनकेव मिरर करता है, अवतल दर्पण करता है। तो यहाँ पर भी आप कॉनकेव मिरर या अवतल दर्पण का प्रयोग कर रहे होंगे। अगला प्रश्न है, right of privacy comes under, गोपनीयता का अधिकार किसके अंतर्गत आता है? आर्टिकल 19, आर्टिकल 20, 21 या फिर 18। राइट ऑफ प्राइवेसी, तो ये हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, ये हमारे मौलिक अधिकार हैं, ठीक है, जो कि हमारे भारतीय संविधान के चैप्टर नंबर 3 में डिफाइन है और ये आर्टिकल नंबर 12 से लेकर 35 तक डिफाइन है। इनको यूएसए अमेरिका के संविधान से हमने अडॉप्ट किया है। चलो, वर्तमान में इनकी संख्या कितनी है? केवल और केवल 6 है। तो सही आंसर क्या है? रविंद्र जी कह रहे हैं ऑप्शन 21, विकास कुमार कह रहे हैं ऑप्शन डी, गणेश कह रहे हैं ऑप्शन बी, अमोल जी कह रहे हैं 21। बिल्कुल सही आंसर है। राइट ऑफ प्राइवेसी जो है वो है आर्टिकल 21 में, आर्टिकल नंबर 21। तो बहुत अच्छे से याद रखेंगे आर्टिकल नंबर 21। बिल्कुल विनीत मिश्रा जी, जो रियर व्यूज होते हैं, जो साइड मिरर्स होते हैं, उनमें कॉन्वेक्स मिरर यूज होता है, ये बात आप सही कह रहे हैं। अगला है organic compounds are only soluble in, कार्बनिक यौगिक खालिस्तान में केवल घुलनशील होते हैं, धातु विलयन में, ध्रुवीय विलयन में, गैर ध्रुवीय विलयन में या अधात्विक विलयन में। तो आंसर क्या हो जाएगा ऑर्गेनिक कंपाउंड के रिस्पेक्ट में? राधे जी, आर्टिकल नंबर 19 जो है वो आपको बोलने की आज़ादी देता है, वो स्वतंत्रता का अधिकार है, प्रेस की फ्रीडम का अधिकार है आर्टिकल 19 में। बिल्कुल Rishabh Tiwari ji, article 21 protection of life and the personal liabilities. तो बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा non polar solvent, option number C बिल्कुल करेक्ट होगा। केवल और केवल नॉन सॉल्वेंट पोलर सॉल्वेंट्स में ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो घुलते हैं, गैर ध्रुवीय विलयन में ही ये घोले जा सकते हैं। और गैर ध्रुवीय सॉल्यूशन वो होते हैं जो कार्बन और हाइड्रोजन के बॉन्ड से बनते हैं, ठीक है। अगला है which among of the following is not a true fruit, इनमें से कौन सा एक सही फल नहीं है? सेब, खजूर, अंगूर या फिर बेर। चलिए आंसर करते हैं इस प्रश्न का, और एक बार लिंक को शेयर भी कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ। हाँ <clears throat> तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? एप्पल। एप्पल जो होता है इनमें से सही फल नहीं होता है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which one of the following is a rich source of iron, इनमें से कौन आयरन का एक समृद्ध स्रोत है? गाजर, पालक, चावल या फिर मटर।
कहाँ गया चैट? हाँ जी, ओके, तो बिल्कुल हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं पायल जी, बिल्कुल पालक is the right answer. पायल, पालक जो होती है वो आयरन का सबसे अच्छा सोर्स मानी जाती है, तो जिनका आंसर है पालक, बिल्कुल सही आंसर है। हाँ बिल्कुल ऋषभ तिवारी जी, पालक खाइए, स्ट्रांग बनिए। अगला प्रश्न हम यहाँ पे देख लेते हैं। ये अब जो सिंगल लाइन वाले हैं ये सब आरआरबी एनटीपीसी के प्रश्न हैं जो कि अभी 22 तारीख को एग्जाम में पूछे गए थे। Who has launch the first CNG tractor in India? Bharat में पहला सीएनजी ट्रैक्टर किसके द्वारा लॉन्च किया गया? सीएनजी का मतलब होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो भारत में पहला सीएनजी ट्रैक्टर किसके द्वारा लॉन्च किया गया? चलो आंसर कर दो। हाँ जी, तो देखिए हमारा जो मिनिस्टर है, कौन है हमारा मिनिस्टर? नितिन गडकरी है, जो कि रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री को संभालते हैं, साथ ही साथ एमएसएमई सेक्टर भी इनके पास ही है। तो इंडिया का फर्स्ट सीएनजी ट्रैक्टर जो है वो लॉन्च किया है नितिन गडकरी ने, और ये नागपुर इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, नागपुर इनका निर्वाचन क्षेत्र है, तो आपको नाम याद रखना है, और इनके पास एमएसएमई सेक्टर भी है। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। Who was the mission director at the time of the Chandrayaan 2? लगातार मैंने कहा है कि चंद्रयान 2 से तो क्वेश्चन बन ही रहा है। तो चंद्रयान 2 जिसको हमने जीएसएलवी, जीएसएलवी मार्क 3 की मदद से लॉन्च किया था, आपको बताना है कि चंद्रयान 2 के समय इसरो की या फिर इस मिशन की डायरेक्टर कौन थी। तो ये जो लेडी दिख रही है, अगर आप इनको जानते हैं और इनका नाम आपको पता है तो वही आंसर होगा। सोनालिका? नहीं नहीं, चलो आंसर कर दो। तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऋतु। ऋतु करिधाल जो है वो चंद्रयान 2 के समय इस मिशन की डायरेक्टर थी। ठीक है, जीएसएलवी मार्क 3 से इसको लॉन्च किया गया था, चंद्रयान 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the molecular mass of the water? पानी का आणविक द्रव्यमान क्या होता है? तो ये थोड़ा सा बिल्कुल नदीम जी आपका आंसर सही है। ये एक्चुअली अतुल सिंह जी ये क्वेश्चन जो है वो आरआरबी एनटीपीसी के हैं, इसलिए इनके ऑप्शंस मुझे नहीं पता है, क्योंकि, अ, जानकारी नहीं मिल पाती कि ऑप्शन क्या आ रहे हैं, सिर्फ क्वेश्चन ही पता पड़ जाते हैं। तो अगर मैं एच टू ओ की बात करूं तो देखिए 2 हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन का हो गया 2, ऑक्सीजन का हो गया 16, 16 और 2 हो गए 18, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 18। सही आंसर क्या हो जाएगा? 18। ठीक है, नदीम, नवनीत, विकास, सूरज, बिल्कुल सही आंसर है, 18 इज द राइट आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। When is the consumer day celebrated? उपभोक्ता दिवस, जागो ग्राहक जागो, उपभोक्ता दिवस कंज्यूमर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? चलिए चलो, तो उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 24 दिसंबर को हम नेशनल कंज्यूमर डे सेलिब्रेट करते हैं। हमारे जो कंज्यूमर या उपभोक्ता के जो राइट्स हैं उनको बताने के लिए जागो ग्राहक जागो अभियान के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, in which state is the rooftop rain water harvesting mandatory? बहुत ही अच्छा है, सभी राज्यों को ये इनिशिएटिव लेना चाहिए। किस राज्य में छत पर वर्षा जल संचयन अनिवार्य है? In which state is the rooftop rain water harvesting mandatory? 15 मार्च को थोड़ी ना होता है, 24 दिसंबर। बिल्कुल विकास कुमार जी 24 दिसंबर, नवनीत जी 24 दिसंबर सही कह रहे हैं आप लोग। 24 दिसंबर को हम कंज्यूमर डे सेलिब्रेट करते हैं, उपभोक्ता दिवस मनाते हैं। किस राज्य में छत पर वर्षा जल संचयन अनिवार्य है? रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जिससे क्या होगा, जमीन में पानी का स्तर क्या होगा, बढ़ेगा। मतलब छत से आप क्या करो, पाइप को डाल के जमीन में अंदर कर दो, तो इससे हमारा जो वाटर कैपेसिटी है अंदर जमीन के अंदर वो बढ़ेगी, जिसको आप बाद में उपयोग कर सकते हो। तो वो राज्य है हमारा तमिलनाडु। बिल्कुल मौली रॉय जी का आंसर सही था, Tamil Nadu is the right answer. Rajasthan नहीं है, पहला राज्य जो है वो है Tamil Nadu. Which network is also called the long haul network? Long haul network को किसके नाम से जाना जाता है? ऑप्शंस मैं आपको दे सकती हूँ यहाँ पे, लैन को जानते हैं, मैन को जानते हैं या वैन को जानते हैं। किसे हम लॉन्ग हॉल नेटवर्क के नाम से जानते हैं? Local area network, wide area network या मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो नाम से समझ में आ रहा है लॉन्ग हॉल नेटवर्क, जो सभी देशों को आपस में कनेक्ट करने का काम करता हो, बहुत ही वाइड एरिया में काम करता हो, मतलब वैन, वाइड एरिया नेटवर्क को हम जानते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, वैन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। When was the UNO established? UNO की स्थापना कब हुई थी? बहुत ही आसान प्रश्न है और एक ना एक क्वेश्चन तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से पूछा ही जा रहा है। तो ऑलरेडी मैं जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पे वीडियो बना चुकी हूँ और आपको मैंने पढ़ा भी दिया है, तो आप uh, इस, उसको एक बार रिवाइज कर सकते हैं। तो यूएनओ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी? तो बिल्कुल 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड स्टेट में हुई थी और न्यूयॉर्क सिटी में जो है इसका हेड ऑफिस है। तो 1945 24 अक्टूबर को इसकी स्थापना हुई थी। बिल्कुल सही आंसर है विकास कुमार, रोहित जी, अतुल सिंह, शिवम साहू 1948 नहीं, 1945 इज द राइट आंसर। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। What is the ranking of BSE in the world stock exchange? तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो कि भारत का स्टॉक एक्सचेंज है, इसकी वर्ल्ड स्टॉक एक्सचेंज में क्या रैंकिंग है? वन है, टू है, आठवीं है, नौवीं है, दसवीं है, किस रैंक पे बीएसई आया है? तो अगर मैं टॉप की बात करूं तो टॉप किया है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज ने, जो कि यूनाइटेड स्टेट का है। और अगर हम बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात करें तो देखिए आप बिल्कुल दसवें नंबर पे है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जो कि भारत का है, इंडिया का है। तो किस पोजीशन पे है? BSE is at the tenth place in the top ten list. बात क्लियर हो गई है। बिल्कुल एंटोनियो गुटेरेस जो कह रहे हैं अंकुर जी पुर्तगाल के हैं, जो कि अभी वर्तमान में यूएनओ के बिल्कुल डायरेक्टर हैं।
चलिए दसवें नंबर पे है, बिल्कुल सही आंसर है टेन। अगला प्रश्न देख लेते हैं। Five year plan which ended in 2017 in which number of five year plan. देखिए जो पंचवर्षीय योजनाएं थी वो भी 2017 में इनको समाप्त कर दी गई हैं। तो 2017 में जो फाइव ईयर प्लान था वो किस नंबर का फाइव ईयर प्लान था? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि फाइव ईयर प्लान को क्लोज कर दिया गया है और इनकी जगह किसने ले ली है? नीति आयोग के द्वारा इसकी जगह ले ली गई है। आप सभी जानते हैं कि 2015 में नीति आयोग की स्थापना की गई थी, जिसको हम थिंक टैंक के नाम से भी जानते हैं। और नीति आयोग जो है वो एक एक साल के प्लान बनाता है और नीति आयोग ने अपना काम 2017 से करना शुरू किया। नीति आयोग का full form national institute of transforming India होता है और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो खुद प्रधानमंत्री होते हैं। तो चलो आंसर कर दो। बिल्कुल अंकुर कुमार जी, एशिया का सबसे पुराना जो स्टॉक एक्सचेंज है वो बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है। तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी, बिल्कुल सही बात है। तो इंडिया का ट्वेल्थ नंबर का फाइव ईयर प्लान था हमारा, ये 2012 से 2017 तक ये चला, जिसका थीम था फास्टर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ठीक है, चलो अगली बात कर लेते हैं। Article 161 mentioned pardoning power of, अनुच्छेद 161 में शामिल शक्ति की क्षमा किसको उल्लेखित करती है? तो आप सभी जानते हैं कि भारत में जो हमारे राष्ट्रपति होते हैं और हमारे जो गवर्नर होते हैं वो किसी व्यक्ति की सजा को कम कर सकते हैं या माफ कर सकते हैं। जैसे कि मृत्युदंड, मृत्युदंड को केवल और केवल जो है वो राष्ट्रपति ही हटा सकते हैं। तो आर्टिकल नंबर 72 में राष्ट्रपति की क्षमादान करने की शक्ति है, जबकि आर्टिकल नंबर 161 में गवर्नर मतलब राज्यों के राज्यपाल के पास क्षमादान करने की शक्ति होती है। तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? आर्टिकल नंबर 161। अंकुर जी कह रहे हैं कि नीति आयोग के जो सीईओ है वो अमिताभ कांत है और ये बात बिल्कुल सही है। तो बिल्कुल राज्यपाल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। प्रेसिडेंट के पास 72 में है और गवर्नर के पास आर्टिकल 161 में है। ठीक, आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। Who was the man of the match in 2019 World Cup? 2019 विश्व कप में मैन ऑफ द मैच कौन था? आपको मैं बता दूं कि जो वर्ष 2019 का वर्ल्ड कप 2019 में हुआ था ये इंग्लैंड और वेल्स में खेला गया था। इसमें इंग्लैंड जीता था। इसमें कौन जीता था? इंग्लैंड जीता था। अच्छा, हर चार साल बाद जो है वो वर्ल्ड कप होते हैं। अब 2023 में वर्ल्ड कप होगा और ये 2023 में जो वर्ल्ड कप होगा ये भारत में आयोजित किया जाएगा, इंडिया में खेला जाएगा। अब 2019 का जो वर्ल्ड कप था उसमें मैन ऑफ द मैच किसे दिया गया है? तो यहाँ पर आंसर आ रहा है रोहित का बेन स्टोक्स है, बेन स्टोक्स। नेहा जी कह रही हैं, रुपेश जी कह रहे हैं इंग्लैंड जीता था, बिल्कुल सही बात है, इंग्लैंड जीता था। तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल बेन स्टोक्स। तो यहाँ पे दो बातें याद रखनी है, एक तो केन विलियमसन, विलियमसन इनको जो है वो मैन ऑफ द टूर्नामेंट दिया गया है और बेन स्टोक्स जो है इनको man of the match award दिया गया है। तो अगर मैन ऑफ द टूर्नामेंट पूछा जाता तो केन विलियमसन होते और मैन ऑफ द मैच जो है वो बेन स्टोक्स होंगे। तो इन दोनों के नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए, Who won maximum number of French Open tournament? किसने अधिक, सबसे अधिक बार फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट जीता है? बिल्कुल ऋषभ तिवारी जी, सेमीफाइनल जो है वो इंडिया हार गया था न्यूजीलैंड से, और न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच में जो है वो यहाँ पर फाइनल मैच खेला गया था जिसमें इंग्लैंड, अच्छा सबने चीटिंग कर लिया है, स्वाति जी बोल रही हैं। चलिए, तो किसने अधिक से अधिक फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट खेले हैं? तो बिल्कुल सही बात है, सबसे ज्यादा तेरह बार, तेरह बार फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट जीतने का जो रिकॉर्ड है वो किसके पास है? राफेल नडाल के पास है, और ये स्पेन के एक टेनिस प्लेयर है, स्पेन के एक टेनिस प्लेयर है जिनका नाम है राफेल नडाल, और उन्होंने तेरह बार फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट को जीता, जीता है। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे राफेल नडाल, बिल्कुल तेरह बार। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। CEO of the railway board from the 2021, 2021 से railway बोर्ड के सीईओ कौन है? तो आप इनकी फोटो देख सकते हैं, अगर आप इनका नाम जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि railway बोर्ड के वर्तमान में सीईओ कौन है। railway के पेपर की तैयारी कर रहे हो, इतना तो पता होना ही चाहिए। ठीक है, चलो आंसर कर दो। रही पीडीएफ की बात, तो पीडीएफ आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ से इसको आप डाउनलोड कर पाएँगे। साथ ही साथ अगर अभी तक आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो at the rate Pooja Mahendra G S chat के जरिए आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं, और वहाँ पे मैं डेली कुछ क्वेश्चंस पोस्ट करती हूँ जिनके आंसर भी आप दे सकते हैं। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा सुनीत शर्मा। अमोल जी कह रहे हैं, अरे गणेश कुमार जी, यादव जी नहीं है, Suneet Sharma is the right answer. सही आंसर क्या हो जाएगा? Suneet Sharma. Retinol is found in which vitamin? Retinol किस विटामिन में पाया जाता है? बहुत ही आसान सा प्रश्न है। तो मैंने विटामिन के बारे में आपको बताया है कि विटामिन दो प्रकार के होते हैं, एक विटामिन जो होता है वो फैट सॉल्युबल होता है और एक वाटर सॉल्युबल होता है। फैट सॉल्युबल में बी एंड सी आते हैं, जबकि, सॉरी, वाटर सॉल्युबल में बी एंड सी आते हैं और फैट सॉल्युबल में ए, डी, ई, के आते हैं। ठीक है, पहली चीज तो ये हो गई। विटामिन की डिस्कवरी जो थी वो फंक नाम के वैज्ञानिक ने की थी, आपको याद रखना है। तो विटामिन ए में रेटिनॉल पाया जाता है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Vitamin A. Vitamin A का जो नाम है वो भी रेटिनॉल है। इसकी कमी से जो है वो नाइट ब्लाइंडनेस होता है। इसकी कमी से क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस होता है। बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलो अब हमारे प्रैक्टिस प्रश्न की बात, जिसका आंसर आपको हमें चैट सेक्शन में अनिवार्य रूप से करना है। Which of the following is the second longest river of Europe passes through five capital cities of Europe? निम्नलिखित में से कौन सी यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी है जो यूरोप के पाँच राजधानी शहरों से होकर गुजरती है? अगर प्रश्न को आप पढ़ना चाहें तो ऐसा भी पढ़ सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी है जो यूरोप के दस कंट्री मतलब दस देशों से जाती है। मतलब आप समझ रहे हैं कि एक ऐसी नदी है जो दस देशों से जाती है। कौन सी नदी है? राइन रिवर है, सेनॉन रिवर है, डेन्यूब रिवर है या फिर बोल्गा रिवर है? इसका आंसर आपको हमें कमेंट सेक्शन में करना है जरूर से। और आंसर में है वो आंसर जो है वो कल के सेशन में चार बजे मैं वापस आपके साथ जुड़ूँगी और फिर आपको ये आंसर करूँगी।
ठीक है, चलिए, तो ये था आज की हमारी क्लास। I hope आप लोगों को करेंट अफेयर्स भी समझ में आए होंगे, उसके एमसीक्यू और स्टैटिक के एमसीक्यू भी हमने डिस्कस कर लिए हैं। ठीक है, तो जल्दी से एक बार लिंक को आप शेयर भी कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे वो लोग भी देख लें और जो पहली बार आ रहे थे चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। वन मोर इंपॉर्टेंट अपडेट आपके लिए केवल इतना ही है कि 29 मार्च को, जो कि होली के बाद, हम नॉर्थ, अ, साउथ अमेरिका के बारे में बात करेंगे। और साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट पढ़ने के पहले आप दो फिजिकल खाली मैप साउथ अमेरिका के लिए आएंगे, जिससे आपको मैपिंग करने में, भरने में इसको आसानी होगी। क्लियर है? इसके पहले मैं अफ्रीका को, ऑस्ट्रेलिया को और नॉर्थ अमेरिका को पढ़ा चुकी हूँ, तो आप हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे जाके उनको देख सकते हैं। ठीक है, thank you so much and bye bye. Malay Tiwari ji, time हो गया है।